फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बताऊंगा। यूजुअली क्या होता है कि हम अपने Bike के इंजन को स्टार्ट करते हैं, Clutch को दबाते हैं, गियर को चेंज करते हैं, Clutch को छोड़ते हैं और एक्सेलेटर लेते हैं तो Bike चलने लगती है, Bike का जो पीछे का चक्का है वो घूमने लगता है। तो आखिर ये होता कैसे है? फ्रेंड्स, जैसे आप अपने Bike के इंजन को स्टार्ट करते हो तो ये जो इंजन का सिलेंडर के अंदर में Petrol जलता है जिससे Power स्ट्रोक होता है। Petrol के जलने की वजह से होता ही है कि जो आप Piston देख रहे हो, ये Piston नीचे की तरफ पुश डाउन होता है, जिससे कि ये Crankshaft घूमने लगता है। और ये जो Crankshaft है बेसिकली ये जो हमारा सेंटर ब्लॉक है इसके नीचे में होता है। अब चूंकि ये Crankshaft घूम रहा है और आगे आप देख सकते हो ये है Clutch की असेंबली, ये है Gearbox. तो चूंकि Clutch हमने पूरा छोड़ दिया है तो Clutch की असेंबली की वजह से होता ही है कि चूंकि Crankshaft घूम रहा, बदले में ये Crankshaft Gearbox के शाफ्ट को घुमाने लगता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो Gearbox शाफ्ट है ये भी घूम रहा है, बदले में ये क्या करता है कि यहाँ पे आप देख रहे हो Chain, Chain के नीचे में आप देख रहे हो स्प्रॉकेट, तो ये स्प्रॉकेट छोटा वाला घूमने लगता है, बदले में ये जो Chain है वो भी घूमने लगता है। और आगे चल के देखो हमारा जो पीछे का बड़ा स्प्रॉकेट है ये भी घूमने लगता है, ये पीछे चक्के से कनेक्टेड होता है तो हमारा Bike का पीछे का चक्का घूमने लगता है और इस तरह से हमारी Bike मूव करने लगती है।